नमस्कार, Future of India पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mps infotechnics limited company के बारे में। इस कंपनी के दो नाम हैं, एक तो mps infotechnics limited नाम है ही, इसके अलावा इस कंपनी को visesh infotech के नाम से भी जाना जाता है। ये तो हो गया नाम की बात। अब हम लोग काम की बात करते हैं, कंपनी काम क्या करती है। तो जैसा कि नाम में लगा है इन्फोटेक, तो कंपनी जाहिर सी बात है IT sector से बिलोंग करती है, सॉफ्टवेयर वगैरह बनाती है और साथ में हार्डवेयर में कंपनी ट्रेडिंग करती है, यानी कि खरीद फरोख्त करती है। ये तो हो गई कंपनी के काम की बात। अब हमारे और आपके काम की क्या बात है इस कंपनी में, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, आज के दिन इस स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली है, तकरीबन 5% से अधिक की तेज़ी आज के दिन इसमें देखने को मिली है। वजह साफ है, कंपनी के Q2 के नतीजे आने वाले हैं, सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट आने वाले हैं। और रिजल्ट कब आएंगे? रिजल्ट इसी माह में 14 तारीख को आने वाले हैं। अब चूंकि तेज़ी देखने को मिल रही है तो बहुत से लोगों को तो यही लगेगा कि रिजल्ट अच्छा आने की उम्मीद है, लेकिन मैं ऐसा नहीं मानता हूँ। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके बारे में आगे बात करेंगे। फिलहाल इसकी थोड़ी सी डिटेल ले लेते हैं। देखिए, साल 2013 के बाद से देखेंगे तो साल 2022 ही वो एक ऐसा साल है जिसमें इस स्टॉक ने एक अच्छा खासा हाई बनाया। 2013 के बाद से 2022 के जनवरी मंथ में इस स्टॉक ने लगभग 2 रुपये के आसपास का एक हाई बनाया था और उसके बाद से देखेंगे तो फिर इस स्टॉक का प्राइस धीरे धीरे डाउन जाने लगा और डाउन जाते जाते इस स्टॉक का प्राइस 28 अक्टूबर 2022 को तकरीबन 50 पैसे के आसपास आ गया था। हालांकि उसके बाद से थोड़ा सा सुधार होते हुए दिखा है और 50 पैसे से बढ़कर जैसे मैंने बताया अभी 70 पैसे पर स्टॉक ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। लेकिन सवाल है कि जनवरी में जहां इसने लगभग 2 रुपये के आसपास हाई बनाया था, वहां से इतना डाउन क्यों आया? अच्छा खासा स्टॉक भी देखेंगे तो उसमें एक अच्छा खासा हाई बनाने के बाद थोड़ा सा डाउन उस स्टॉक में भी आता है, लेकिन इतना नहीं आता है। लेकिन ये Panny स्टॉक है और Panny स्टॉक में डाउन जाने के पीछे की एक वजह यह भी है कि इसका फंडामेंटल बेहतर नहीं है। वजह साफ है, पुअर सेल्स ग्रोथ। कई क्वार्टर्स देखेंगे तो कंपनी के कुछ सेल्स नहीं हो रहे हैं और जब जाहिर सी बात है कि सेल्स नहीं होंगे तो कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं होगा। प्रॉफिट अच्छा खासा तो छोड़िए, कंपनी पिछले कई क्वार्टर से लॉस में चल रही है। और इसी को देखते हुए मैंने ये कहा है कि अभी जो तेज़ी देखने को मिल रही है तो बहुत से लोगों को लगेगा Q2 के रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं, जबकि हो सकता है अच्छे आएँ और मैं मना भी रहा हूँ कि अच्छे आएँ, लेकिन मुझको ऐसा नहीं लगता, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में इस कंपनी के मैनेजमेंट में कुछ भी बेहतर होते हुए नहीं दिखा है और ना ही इसके रिजल्ट में पिछले कई क्वार्टर से कुछ सुधार होते हुए दिखे हैं। कई क्वार्टर्स देखेंगे तो इसका प्रॉफिट, इसका अर्निंग पर शेयर, इसका सेल्स ही जब निगेटिव में जा रहा है तो जाहिर सी बात है हर चीज़ निगेटिव में जाएगा। इसके अलावा अगर और कुछ निगेटिव बातों की बात करें तो इस स्टॉक का रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड वह भी निगेटिव में है। प्रमोटर्स खुद इस स्टॉक से बाहर जा रहे हैं। पिछले कुछ सालों में अच्छे खासे प्रमोटर्स इस स्टॉक से निकल गए हैं। हालांकि कुछ अच्छी बातें भी हैं। अच्छी बात यह है कि प्रमोटर्स ने जो शेयर गिरवी रखे थे वो, यानी कि जो प्लेजिंग था वो अब जीरो हो गया है। हालांकि यहाँ एक दुखदाई बात यह भी है कि सेबी ने इस स्टॉक को अभी ASM list में डाल दिया है। ASM stage 1 में यह स्टॉक है, यानी कि सेबी की Panny नज़र इस स्टॉक पर बनी हुई है। तो जब कोई स्टॉक ASM या GSM list में जाता है तो यह सामान्यतः अच्छी बात नहीं होता है। लेकिन कुछ अच्छी चीज़ है और जो बुनियादी तौर पर होनी चाहिए किसी स्टॉक में, वो मैं आपको बातें बताता हूँ जो इस स्टॉक में है। एक तो इस स्टॉक का जो बुक वैल्यू है वो निगेटिव में नहीं है, वो तकरीबन 1 रुपये 16 पैसे के आसपास है।
और इसके शेयर प्राइस से काफ़ी अधिक है, यानी कि इस स्टॉक में भी पोटेंशियल है। और चूंकि ये स्टॉक IT sector से बिलोंग करता है तो जाहिर सी बात है IT sector में काम करने वाली कंपनियों के दिन इस साल के शुरुआत से ही अच्छे नहीं हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमेशा अच्छे नहीं रहेंगे। IT sector Bharat की जान है, भारत की नहीं तकरीबन पूरी दुनिया की जान है। इस तरह के स्टॉक जो होते हैं, यानी कि IT sector में काम करने वाली जो कंपनियाँ होती हैं, उन्हें पोटेंशियल होता है कि वो थोड़े समय के बाद बेहतर कर सकती हैं। इसलिए यदि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो आपको समय देना चाहिए। हालांकि इतना भी नहीं कि पूरा पैसा जीरो हो जाए। आप Q2 का रिजल्ट आने तक इंतजार कीजिए, रिजल्ट अच्छा आता है तो बने रहिएगा, नहीं तो बाहर हो जाइएगा और पैसा बचा कुचा जो भी है उसको दूसरे स्टॉक में लगा के अपना जो नुकसान इसमें हुआ उसकी भरपाई कर लीजिएगा। जो नया व्यक्ति हैं उन्हें क्या करना चाहिए, यदि इन्वेस्टमेंट करने पर तुले हुए हैं कि इसमें करना चाहिए, हालांकि मेरे तरफ से तो ना ही है, लेकिन फिर भी यदि आप करना चाहते हैं तो स्टॉक का प्राइस यदि 50 पैसे के आसपास फिर जाता हुआ दिखे वहाँ पर आप एंट्री ले लीजिएगा। और चूंकि यह Panny स्टॉक है तो उतना ही शेयर लीजिएगा जितना यदि डूब भी जाए तो आपको तनाव नहीं हो। मैं उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आप समझ पा रहे होंगे, यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है। और यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट नहीं है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप एंजल वन के साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और एंजल वन के साथ डीमेट अकाउंट ओपन कराने का कोई चार्ज भी नहीं लगता है, तो अपना अकाउंट उसमें ज़रूर ओपन करा लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।